नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो रिपोर्ट में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टीडीसी पार्ट टू एग्जामिनेशन को लेकर के और आप सभी के admit कार्ड को लेकर के भी जो है इस वीडियो में बात करने वाले हैं। साथ ही आप लोग परीक्षा केंद्र के बारे में पूछ रहे हैं तो परीक्षा केंद्र का जो पूरा लिस्ट है वो जारी कर दिया गया है, तो आप लोग को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके admit कार्ड के ऊपर भी एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो छपा रहेगा, तो आपको इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है। लिस्ट आपको जो है दिख जाएगा हमारे जो वीडियोज़ है उसमें। बाकी अगर आपको जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। साथ ही आपको हम ये बताना चाहते हैं कि अगर आप B A, B S C, B com के स्टूडेंट हैं तो आप सभी अपना अपना जो है क्वेश्चन बैंक ज़रूर से ज़रूर परचेस करें। वीडियो के description box as well as comment box में लिंक पिन किया गया वेबसाइट का, वहां से आप डायरेक्टली जाकर के ऐड टू कार्ट करके, व्यू टू कार्ट करके अपना पूरा डिटेल्स भरते हुए आप जो है परचेस कर सकते हैं। परचेस करने का जो आपके मेल पे पीडीएफ का लिंक जाएगा डाउनलोड का, उसे आप जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। पीडीएफ फॉर्मेट में आपके पास question bank previous six years का अवेलेबल हो जाएगा। तो कुछ ये है आपके लिए इम्पॉर्टेंट जो कि आपको मैंने बताया। और क्वेश्चन बैंक इसलिए इम्पॉर्टेंट होता है कि प्रीवियस ईयर से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, इसलिए आप लोग को क्वेश्चन बैंक अपने सब्जेक्ट का तो ज़रूर से ज़रूर देखना चाहिए। एक से जो है दो बार देखिए उसको, पढ़िए और वही पढ़ करके जाइए एग्जामिनेशन में, उसी से क्वेश्चंस आपको लगभग पूछे जाते हैं। व्हाट्सएप से अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने आपको पहले ही बताया था, आप वहाँ पे भी परचेस कर सकते हैं। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप जो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी देखिए ये जो अखबार का जो रिपोर्ट है जिसमें कि लिखा गया है कि बीबी ने जो जारी किया कार्यक्रम और विषयों की जो है छः ग्रुप में जो बांटा गया है, जो कि आपने देखा होगा। एक दशमलव शून्य आठ लाख विद्यार्थी देंगे उनतीस से होने वाली स्नातक द्वितीय वर्ष की परीक्षा। तो उनतीस तारीख से जो है थ्योरेटिकल पेपर का एग्जामिनेशन आपका शुरू हो जाएगा। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि जिनका भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन होता है तो उनका जो है यहाँ पे बताया जा रहा है कि पंद्रह से हो सकती है स्नातक द्वितीय वर्ष की प्रायोगिक परीक्षा। इसमें जो है सारा कुछ बताया गया है कि बी आर ए बी यू ने जो स्नातक द्वितीय वर्ष की जो प्रायोगिक परीक्षा पहले कराने का जो है निर्णय लिया है। पंद्रह अप्रैल से परीक्षा आपका जो है प्रायोगिक वाला वो आयोजित होगा, वो आपके गृह महाविद्यालय में ही आयोजित होगा, यानी आपने जहां एडमिशन लिया वहीं पे आपका ये प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन चलेगा। पच्चीस तक जो है प्रायोगिक परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा विभाग की कार्य योजना के अनुसार जो है पहले प्रायोगिक पेपर की परीक्षा हो जाने से जो है उनका अंक कॉलेज विश्वविद्यालय को भेज देती है। ऐसे में जो है जैसे जैसे कॉपियों का जो है मूल्यांकन होता है, अंक तैयार करके जो है आप सभी का परिणाम जारी कर दिया जाता है। कॉलेज को कहा गया है कि वे निर्धारित तिथि तक जो विश्वविद्यालय को प्रायोगिक परीक्षा का जो मार्क्स है वो सौंप दे, जिससे कि आप लोग का टाइम पे सारा कुछ हो पाए, रिजल्ट निकल पाए और परीक्षा भी आपका हो पाए। रही admit कार्ड की बात, तो यहाँ पे बताया गया है कि admit कार्ड जो है मंडे तक आप लोग का जारी कर दिया जाएगा। सोमवार तक जो है विश्वविद्यालय की ओर से जो admit कार्ड जारी कर दिया जाएगा। विद्यार्थी अपने कॉलेज से जो है इसे प्राप्त कर सकेंगे और कदाचार मुक्त और शांतिपूर्ण माहौल में जो परीक्षा संचालन को लेकर के जो सभी केंद्र अधीक्षक को जो है निर्देश दिए गए हैं। कहा गया है कि परीक्षा केंद्र के भीतर जो है कोई भी विद्यार्थी मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ जो है प्रवेश ना करे, इसकी जो व्यवस्था करना सुनिश्चित करे। तो आप लोग का जो है मेटल डिटेक्टर वगैरह का चेकिंग का जो बात कहा गया है इस बार कि जो एग्जामिनेशन लिया जाए वो थोड़ा कड़े व्यवस्था में लिया जाए। तो आपके जो है कुल बावन केंद्र जो है बनाए गए हैं और इसके बाद जो आपका सेंटर लिस्ट वगैरह है वो सब आप देख सकते हैं हमारे वीडियो के माध्यम से, साथ ही आप जो है अपने admit कार्ड के ऊपर भी देख सकते हैं। तो जो ये परीक्षा है अब इसमें यही नज़र आ रहा है कि पंद्रह से प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो है पहले लिया जा सकता है, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन लेने से ये होता है कि एक बोझ जो है विश्वविद्यालय के ऊपर से कम जाता है और उनको जैसे ही प्रैक्टिकल का नंबर मिलता है वो लोग चढ़ा करके और जैसे जैसे जिस जिस सब्जेक्ट का रिजल्ट रेडी हो जाता है उसको जारी कर दिया जाता है। आपने देखा होगा कभी BA का, कभी b.sc का, कभी B.Com का इसी प्रकार से रिजल्ट जो है जारी होता हुआ दिखा है। तो इसी प्रकार से हो सकता है पार्ट टू दो हज़ार बाईस से पच्चीस सेशन वालों के साथ भी किया जाए। एग्जामिनेशन डेट आपको पता है। बाकी अगर आपके मन में किसी भी प्रकार के सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछेगा। वी आई क्वेश्चन जो है B.Com का रेडी किया जा रहा है, आपको दो से तीन दिनों के भीतर जो वी आई क्वेश्चन रेडी हो जाएगा B.Com का। अगर आपको लेना होगा तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद, फिर मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में।